दोस्तों खबर ये आ रही है कि कतर ने दी हमास को धंगी जी हाँ कतर ने दी हमास को धंगी कतर कहता है इसराइल से अगर आप एगरिमेंट के लिए राजी नहीं हुए तो हम हमास के सुपीन डीडर हिस्माइल हानिया को कतर से डीपोर्ट कर देंगे यानी मिकाल देंगे और तो वही गज़ा के रफा का हल सबसे बुरा है और पूरा गादा इस समय रफा में आकर बसा है और इसराइल अब उस रफा के इलागे पर भी हमला कर रहा है रफा में एक कार बम इस्पोर्ट में एक व्यक्ति की मौत हो गई और दर्जनों के हिसाब से लोग घायल भी हो गए और वही राफा की ये तस्वीर आप देख सकते हो और दूसरी तर्ब महिनों तक भुख मरी और इसराइली कब्दों से पीडित होने के बावजूद भी उत्तरी गाजा में फिलस्तीनी रामदान के पविश्चर महिने का स्वागत करने के लिए तयार हुए और आप ये उत्तरी गाजा के लोगों को देख सकते हो कि वो रमदान के कैसा स्वागत कर रहे हैं